शमी की वापसी हार्दिक ने नहीं कराई तो तीसरा कौन था जिसने रोहित को आइडिया दिया? टीम में शमी की एंट्री की इनसाइड स्टोरी, आधी रात को रोहित को बनानी पड़ी थी टीम। मोहम्मद शमी के लिए लगा दिया वीटो पावरबाकी मैचों से किसने कटवा दिया शार्दुल का पत्ता? मैच शुरू होने से दो घंटे पहले तक पता नहीं था शमी खेलेंगे या नहीं। बंद कमरे में खुद को कोसते थे शमी, बड़े भाई को बार बार करते थे याद, तभी टीम का एक मेंबर ढाल बनकर खड़ा हो गया, शमी को मौका मिल ही गया। किस मजबूरी की वजह से शमी को नहीं दिया था शर्मा जी ने मौका? वर्ल्ड कप इतिहास के सबसे बड़े गेंदबाज के साथ क्यों हुआ धोखा? यह रिपोर्ट देखकर आंख खुल जाएगी। कहते हैं मौके पर चौका, शमी ने चौका नहीं पंजा लगा दिया, लेकिन टीम इंडिया में शामिल होने और पांच विकेट लेने की कहानी जितनी खूबसूरत है उतना ही इमोशनल भी। मोहम्मद शमी की कामयाबी तो नजर आ गई, लेकिन शमी का संघर्ष कोई देख नहीं पाया। टीम के साथ होकर भी मोहम्मद शमी खोए खोए रहते थे, बंद कमरे में घुटते थे, क्योंकि उन्हें प्लेइंग इलेवन में मौका नहीं मिल रहा था। लेकिन इतना सब होने के बाद भी टीम में कोई था जो ये सब कुछ देख रहा था और उसी वजह से मोहम्मद शमी को मौका मिला। आप जब शमी की कहानी सुनेंगे तो दिल पसीज जाएगा, फिर उनकी कामयाबी पर और खुश हो जाएंगे। शमी वर्ल्ड क्रिकेट में ऐसे गेंदबाज हैं जो इतिहास को पल भर में बदल सकते हैं। मोहम्मद शमी के अंदर वो काबिलियत है, वो आंकड़े हैं जिसको देखकर आपकी आंखें फटी की फटी रह जाएंगी। वर्ल्ड क्रिकेट में मोहम्मद शमी के रिकॉर्ड को देखकर दुनिया के बड़े से बड़े क्रिकेटर इस बात को सोचने पर मजबूर हो गए कि आखिर शमी को रोहित शर्मा ने और बीसीसीआई ने इस वर्ल्ड कप में मौका क्यों नहीं दिया। जिस खिलाड़ी के अंदर रिकॉर्ड तोड़ने की और रिकॉर्ड बनाने की आदत है, जो खिलाड़ी दुनिया का सबसे महान गेंदबाज है, उस खिलाड़ी को किसके लिए मौका नहीं दिया गया? इन सारे सवाल का जवाब भी आपको इस रिपोर्ट में मिलेंगे। साथ ही ये भी बताएंगे कि मोहम्मद शमी ने शानदार प्रदर्शन करने के बाद टीम इंडिया और कप्तान रोहित शर्मा को लेकर वो कौन सा बयान दिया जिसको लेकर दुनिया भर के क्रिकेट प्रेमी मोहम्मद शमी को एक बहुत बड़ा दिलवाला इंसान बता रहे हैं। साथ ही उन्हें सच्चा देशभक्त भी लोग कह रहे हैं। दरअसल मोहम्मद शमी जब अकेले और खोए रहते थे तब दो लोग उनसे लगातार बातचीत करते थे, पहले केएल राहुल और दूसरे राहुल द्रविड़। हालांकि रोहित शर्मा भी लगातार शमी के साथ नेट प्रैक्टिस करते थे। शमी को पूरी टीम ने मोटिवेट किया। इस बीच हार्दिक पांड्या जब चोटिल हुए तो तय हुआ कि शार्दुल ठाकुर ही खेलेंगे, लेकिन पांड्या की जगह सूर्य कुमार यादव को शामिल किया जाएगा। इसके बाद भी टीम इंडिया के पास पांच गेंदबाज होते, बाकी के कुछ ओवर रह जाते जो रोहित शर्मा और विराट कोहली मिलकर फेंक सकते थे। लेकिन केएल राहुल ने अपना वीटो पावर लगा दिया, वो शमी को बार बार प्रमोट करते। केएल राहुल भले ही टीम इंडिया में कुछ ना हो, लेकिन फिर भी मैनेजमेंट उनकी बात सुनता है। केएल राहुल लगातार मोहम्मद शमी को लेकर नेट पर प्रैक्टिस करते, पसीना बहाते। मोहम्मद शमी भी खुद से लगातार नेट पर पसीना बहाते रहते, भले ही मैच में मौका मिले या ना मिले, लेकिन जब भी शमी को मौका मिलता वो ग्राउंड पर उतर जाते और गेंदबाजी करते। एक विकेट और एक प्लेट लगाकर शमी उसे टारगेट करते और अपना लाइन लेंथ सही करने की कोशिश करते। अब जरा इन आंकड़ों को देख लीजिए और समझिए कि कैसे मोहम्मद शमी के साथ नाइंसाफी की जा रही है, क्योंकि मोहम्मद शमी ने जितने मैचों में जितने विकेट लिए उतना शायद कोई भी गेंदबाज वर्ल्ड क्रिकेट में नहीं ले सकता। पहले हम भारत के सबसे बड़े गेंदबाजों के बारे में बात कर लेते हैं। भारत के लिए वर्ल्ड कप मैचों में सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाजों की फहरिस्त में जहीर खान पहले नंबर पर काबिज हैं। जहीर खान ने तेईस वर्ल्ड कप मैचों में चौवालीस विकेट झटके, मतलब समझिए तेईस मैचों में चौवालीस विकेट, इसको याद रखिए। वहीं इस फहरिस्त में दूसरे नंबर पर जावगल श्रीनाथ है। जवागल श्रीनाथ ने चौंतीस मैचों में चौवालीस खिलाड़ियों को आउट किया।
इसके बाद तेज गेंदबाज मोहम्मद शमी का नंबर है। मोहम्मद शमी ने भारत के लिए वर्ल्ड कप के 11 मैचों में इकतीस विकेट लिए। 11 मैचों में इकतीस विकेट। अब समझिए शमी की ताकत कितनी है और अगर शमी दो चार मैच और खेल लेंगे तो सबका रिकॉर्ड धरा का धरा रह जाएगा, क्योंकि मोहम्मद शमी का हर मैच में एवरेज लगभग तीन से चार विकेट का है। ऐसे में अगर शमी को मौका दिया गया तो भारत ही नहीं बल्कि दुनिया के नंबर वन वर्ल्ड कप के गेंदबाज बन जाएँगे। आपको क्या लगता है, इतनी काबिलियत होने के बावजूद शमी को टीम इंडिया में मौका देना चाहिए या ऐसे ही मजबूरी में गेंद थामना चाहिए? कॉमेंट करके अपनी राय ज़रूर बताइए। फिर बताते हैं दुनिया के महान खिलाड़ी ने शमी को लेकर क्या कहा। आकाश चोपड़ा न्यूजीलैंड के खिलाफ मैच में मोहम्मद शमी के प्रदर्शन से रोमांचित हैं। उन्होंने कहा कि पहले दिन से ही कह रहा हूं, शमी को प्लेइंग इलेवन में होना चाहिए। हार्दिक पांड्या के घायल होने से मोहम्मद शमी को लाना पड़ा। यह टूर्नामेंट शमी का पहला मैच था और उन्होंने पांच विकेट लिए। शमी ने वही किया जो उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ मोहाली में किया था। शमी के मोहाली और धर्मशाला के आंकड़े काफी समान है। उनकी सटीकता अद्भुत है, कलाई की स्थिति अच्छी है। मोहम्मद शमी ने 22 सितंबर को मोहाली में पहले वनडे में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ इसी तरह का प्रदर्शन किया। इस दिग्गज तेज गेंदबाज ने पांच विकेट लिए और ऑस्ट्रेलिया को दो सौ छिहत्तर रनों पर समेटकर उसकी अच्छी शुरुआत को रोक दिया। न्यूजीलैंड के खिलाफ मुकाबले से पहले चार मैचों में शमी नहीं खेल पाए। टीम संयोजन के कारण उनकी जगह नहीं बन पा रही थी। शमी की जगह मोहम्मद सिराज को लगातार मौके दिए जा रहे हैं और सिराज अच्छा प्रदर्शन भी कर रहे हैं। शमी ने न्यूजीलैंड के खिलाफ कहर बरपा दिया। उन्होंने जोरदार वापसी की और पांच विकेट अपने नाम किए। शमी ने दस ओवर में चौवन रन देकर पांच विकेट लिए। विश्व कप में भारत के लिए एक मैच में पांच या उससे अधिक विकेट लेने वाले गेंदबाजों में मोहम्मद शमी के अलावा कपिल देव, वेंकटेश प्रसाद, रॉबिन सिंह, आशीष नेहरा और युवराज सिंह का नाम है। शमी को छोड़कर बाकी सभी ने एक एक बार ऐसा किया। शमी ने विश्व कप में पांचवी बार मैच में चार या उससे अधिक विकेट लिए। इस मामले में वो संयुक्त रूप से दूसरे स्थान पर हैं। शमी ने दक्षिण अफ्रीका के पूर्व स्पिनर इमरान ताहिर की बराबरी की। उनसे आगे अब सिर्फ ऑस्ट्रेलिया के तेज गेंदबाज मिचेल स्टार्क हैं। उन्होंने छह बार ऐसा किया है। मैच के बाद मोहम्मद शमी ने कहा कि लंबे समय बाद टीम में वापसी करने पर आत्मविश्वास हासिल करने की जरूरत है और इस मैच ने मेरे लिए वही काम किया है।